आप सभी को नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप कही अपने चैनल एस्टर लॉजर में और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मुलांग पांच वाले विक्तियों के गुणों के बारे में हम जानेंगे कौन सा रत्न इनके लिए भाग्यशाली रहता है कौन से उपाय कर सकते हैं अगर आपका जन महिने की 5, 14 या 23 को हुआ है तो आपका मुलांग 5 होगा मुलांग 5 का संबंद बुद्ग्रे से है जो की बुद्धी, नीती, विलक्षन, सूजबूज, क्रिया, शीलता, विनोध, प्रियता आदी से संबंद रखता है अंग जोतिश के हिसाब से अगर किसी का मुलांग 5 है और कुंडली में बुद्ध बुलवान हो तो ऐसे में जातक जीवन में अपने बुद्धी के बल पे नाम और यश्की प्राप्ति करते हैं ऐसे लोग अपना काम निकालने में माहिर होते हैं, खाली बेटना इन्हें पसंद नहीं होता और हमेशा कुछ न कुछ करते ही रहते हैं गोचर कुंडली में जब भी बुद्ध ग्रह की स्थिती कमजोर होती है, तब तब मुलांग पांच वाले लोगों को कमजोरी महसूस होती है, जीवन में संगर्ष बढ़ जाता है, संबंदों में खटास आने लग जाती है बुद्ध ग्रह अगर ज्यादा बली हो जाए तो ऐसे में भी ये जातक के लिए नुक्सान दायक हो जाता है, जातक मूफट बन जाता है, अपने गलत आदतों के कारण बदनाम भी हो जाता है आईए अब जानते हैं मूलांग पांच वाले वेक्तियां से संबंदित कुछ और खास बाते है, मूलांग पांच वाले जातक हस्मुक रहते हैं और ज्यादा देर अकेले में रह नहीं पाते दूसरों को भी आपका साथ अच्छा लगता है क्योंकि मनुरंजन करना आप खूब जानते हैं अगर आप किसी से सच्चा प्रेम कर लें तो उनको खुश्क रखने में कोई कमी नहीं छोड़ते मुलांग पांच वाले लोग बहुत जल्दी किसी को अपना बना लेते हैं इसी कारण इनके जीवन में दोस्तों की संख्या बहुत ज्यादा होती है मुलांग पांच वाले लोग यूजना बनाने में भी माहिर होते हैं इसलिए नोकरी हो या व्यापार आप आसानी से सफल हो जाते हैं परिस्थितियों के अनुसार अपने आपको ढाल लेना आपको खूब आता है और यही आपके सफलता का एक मुख्य कारण भी है ऐसे लोग एक से अधीक आयका स्रोत रखते हैं क्योंकि अंग पांच वाले खाली बेटना पसंद नहीं करते हर मुख्य का फायदा उठाना इन्हें खूब आता है अपने दिमाग में कुछ ना कुछ विचार हमेशा इनके चलता रहता है या यूँ कहें कि कोई ना कोई नीती बनाने में आप लगे रहते हैं बुद्ध के प्रभाव के कारण मुलांक पांच वाले लोग बहु मुखी प्रतिबा के धनी भी होते हैं इसी कारण ये कहीं भी आसानी से अपनी अलग पहचान बना लेते हैं कई बार ज्यादा उतावलापन आपके लिए हानी कारग भी हो जाता है अतहर ध्यान रखने की वी आवशकता है दूसरों को अपने व्यवहार से सम्मोहित कर लेना आपकी सबसे बड़ी ताकत है आईए अब जानते हैं मुलांक पांच के स्वामी बुद्ध अगर खराब इस्थिति में हो तो जातक को कोन-कोन से बिमारिया या परेशानिया हो सकती है जातक को तवचा संबंधी रोग आसानी से परेशान कर सकता है दिमागी रोग से भी जातक जल्दी गरस्थ हो सकते हैं रक्त चाप हरदे संबंधी रोग भी परेशान कर सकते हैं ऐसे लोग पक्षाघात का शिकार भी हो जाते हैं मुलांक पांच वाले अगर ज्यादा समय अकेले रहे लें तो उधासींता या अवसाथ से गरस्थ हो जाते हैं कई बार गलत संबंधें आके बदनाम भी हो जाते हैं व्यापार में हानी भी हो सकती है शरीर शीन हो सकता है व्यर्थ के वाद विवाद में फंस सकते हैं आईए जानते हैं मुलांग पांच वाले भाग्य का ज़्यादा साथ पाने के लिए क्या कर सकते हैं आप अगर किसी कारे की शुरुवात महिने की 5, 14, 23 तारीकों करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इन तारीकों के साथ अगर बुद्वार का सैयोंग हो जाए तब तो आपके लिए बहुत ही खास दिन होगा अंग पांच वालों को भाग्य का और साथ पाने के लिए अपने जीवन में हलके हरे रंग का प्रियूग करना चाहिए जिसे आप चादर, रुमाल, कमीज, आदी, हलके, हरे रंग का इस्तमाल करें तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा इसके अलावा अगर आप कांसे की थाली में भोजन करें, कांसे के गलास में पानी पीएं तो आपके लिए बहुत शुब रहेगा आईए जानते हैं मुलांक पांच वालों के लिए कौन सा रतन भाग्य जगाता है आपका संबंध चुकि बुद्ध ग्रह से है अता बुद्ध के बल को बढ़ाने के लिए मुलांक पांच वाले पन्ना रतन धारन कर सकते हैं पन्ना को अंगरेजी में एमरल्ड भी कहते हैं इस रतन को बुद्धवार को शुब महुरत में पलेटीनम या सोने में बनवा के बुद्धवार को ही शुब महुरत में धारन करना चाहिए आईए अब जानते हैं मुलांक पांच वालों को भाग्य जगाने के लिए किन की पुझा करनी चाहिए अगर आपका मुलांग पांच है तो रोज आपको मालक्षमी जी के साथ गणेश जी की पूजा करनी चाहिए इससे बाधाएं हटेंगी और भाग्य का साथ मिलेगा आईए अब जानते हैं कौनसा यंत्र मुलांग पांच वालों के लिए भाग्यदे का कारक रहेगा आपको सिद्ध बुद्ध यंत्र के स्थापन अच्छे महरत में करके रोज उनके सामने आपको बुद्ध मंत्रों का जब करना चाहिए और किसी भी महत्वपुन कारे को करने से पहले सिद्ध बुद्ध यंत्र का दर्शन करना चाहिए इससे आपके कारियों में रुकावटे हटेंगी भाग्य का साथ आपका मिलने लगेगा आईए अब जानते हैं कुछ प्रसिद हस्तियों के नाम जिनका मुलांग पांच रहा है और जिन्होंने पूरे विश्व में नाम किया है विलियम शैक्स्पियर प्रसिद कलाकार, नाटकार, कवी इनका जन्म तेविस अप्रेल को हुआ था Karl Marx, जर्मन दार्षनिक, अर्थ शास्त्री, इतिहासकार, शमाश शास्त्री, राजनितिक सिध्धान्तकार, पत्रकार और समाजवादिक क्रांतिकारी, इनका जन्म 5 मई को हुआ था रानी विक्टोरिया, इनका जन्म 23 मई को हुआ था, सुभाष चंद्र बोस, इनका जन्म 23 मई को हुआ था, प्रेम चोपड़ा, अभिनेता, इनका जन्म 23 दिसंबर को हुआ था, राज कपूर, प्रसिद अभिनेता, इनका जन्म 14 दिसंबर को हुआ था तो देखा जाए तो मुलांग 5 वाले विक्तियों के कुंधली में अगर बुद्ध की स्थिति अच्छी हो तो इसमें कोई शक नहीं कि इनमें वाकपटूता दूसरों को अपना बनाने की कला अपना काम निकालने की कला कुशागर बुद्धी, नीती बनाने की कला लगातार कुछ न कुछ करने की आदत आदी बहुतायपने दिखेगा बुद्ध ग्रह के कमजोर होने पर गुड़ों में कमी नजर आती है ऐसे में भाग्योते के लिए मंत्र, यंत्र और अन्य उपायों का सहारा अंक जोतिश से परामश करके अवश्य करना चाहिए तो उम्मीद है इस वीडियो में आपको मुलांग पांच वाले लोगों से संबंधित काफी जानकर याँ पराप्त होई होंगी अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके उपर ग्रहों का क्या असर हो रहा है आपके कुंटली के अनुसार तो आप संपर्क कर सकते हैं मार्क दर्शन के लिए भविष्यवानियों के लिए इस वीडियो की सारी डिटेल्स पढ़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक पर भी क्लिक कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ओम नमस्यवाय